Hello student, so now we will start unlock assignment. Okay, so आज हम क्या पढ़ेंगे? आज थर्सडे। ओके, पेज को टर्न करो और टाइम टेबल वीकली टाइम मतलब वीकली जो हमें कैलेंडर दिया है ना उसमें देखते हैं आज हमारा टॉपिक क्या है। ओके, सो बच्चों देखो ये थर्सडे है, टॉपिक है मल्टीप्लिकेशन टेबल और हमें क्या करना है, पेज नंबर फाइव हमें समझना है अच्छे से और वर्कशीट नंबर टू करनी है पेज नंबर नाइन पर। ओके, सो बच्चों यहाँ पर हमें वन से लेके टेन तक टेबल दिए। ओके, सो बच्चों आई थिंक आप सबको वन टू टेन तक और उससे ज़्यादा भी टेबल आते होंगे। ओके, फिर भी हम क्या करेंगे, एक बार रिवीजन कर लेते हैं। ओके, हम कैसे पढ़ेंगे, वन वन ज़ा वन, वन टू ज़ा टू, वन थ्री ज़ा three, up to up to up to one ten ज़ा टेन। ओके, उसी तरह टू का टेबल, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन। ओके, देन थ्री का उस तरह four five six seven eight nine ten तक टेबल है यहाँ पर। जिसको भी लर्न नहीं हो वो लर्न करेगा और जिसको भी आगे तक भी आते हैं ना बच्चों वो भी अच्छे से क्या उनको भी लर्न कर लेंगे। ओके, देन यहाँ पर हमें बारकोड दिया है, उसको स्कैन कर कर आपको अच्छे से वीडियो देखना है। ओके, देन वर्कशीट नंबर टू निकालो। ओके, पेज नंबर नाइन पर देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर ए क्या लिखा है, read and answer each question carefully. Andrew is having his friends over for game night, so he decided to prepare snacks and games. First, he started by making mini sandwiches. If he has four friends coming over and he made three sandwiches for each one of them, how many sandwiches did he make? So बच्चों यहाँ पर कहा है कि जो एंड्रू है ना उसने क्या किया है, गेम खेलने के लिए, मतलब आई I mean mean, उनके फ्रेंड को उसने इनवाइट किया है नाइट गेम के लिए। ओके, और वो डिसाइड कर रहा है कि मैं स्नैक उनके लिए बनाऊंगा। ओके, तो उसने क्या किया, मिनी सैंडविचेस बनाई। ओके, और उसके चार फ्रेंड आए थे ना, वो चार फ्रेंड के लिए उसने एक, मतलब चार फ्रेंड्स आए थे पर हर एक फ्रेंड के लिए उसने थ्री थ्री सैंडविचेस बनाई थी। तो हमें पूछा है कि फोर फ्रेंड के लिए कितनी सैंडविचेस बनाई होंगी, तो हमको क्या करना है यहाँ पर, हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ओके, तो कैसे करेंगे, फोर फ्रेंड है, ओके, और हर एक के लिए उसने थ्री सैंडविचेस बनाई थी, तो फोर क्रॉस थ्री करेंगे, तो आंसर क्या आया, फोर थ्री ज़ा twelve. Okay, आपको अच्छे से मतलब अपनी नोटबुक में लिखना है। Okay, then second one, second क्या है? Second, he also made some juice from fresh orange. If he used two orange per glass of juice and he made six glass of juice, how many oranges did he use? यहाँ पर क्या कहा है उसने और क्या किया, फ्रेश ऑरेंज का जूस भी बनाया। ओके, और एक ग्लास बनाने के लिए उसको टू ऑरेंज लगते हैं, ऑरेंजेस लगते हैं, तो उसने सिक्स ग्लास बनाए थे, तो उसको उनको कितने ऑरेंजेस लगे थे वो हमें क्या करना है, फाइंड करना है। ओके, तो हम क्या करेंगे, टू ऑरेंजेस लगते हैं एक ग्लास के लिए, तो उन्होंने कितने ग्लास टोटल बनाए थे, सिक्स ग्लास बनाए थे। ओके, सो हम क्या करेंगे, टू क्रॉस सिक्स, तो टू सिक्स जा twelve. Okay, then third one, third क्या है, then he started to prepare the games for his four friends. If each games takes five minutes to prepare and he prepared a total of five games, how many minutes did it take for Andrew to prepare all the games? क्या पूछा है यहाँ पर हमें? सो, यहाँ पर हमें कहा है एक गेम प्रिपेयर करने के लिए पाँच मिनट लगते हैं, वैसे पाँच गेम के लिए कितने लगेंगे, तो हम क्या करेंगे, five cross five. Okay, so answer क्या आएगा, फाइव फाइव ज़ा twenty five. Okay, then fourth क्या है fourth one, Andrew's four friends decide to bring food as well. If each of them brought four slices of pizza and three bags of chips, how many slices of pizza do they have in total? Sorry, so क्या पूछा है यहाँ पर, पिज़्ज़ा, पिज़्ज़ा के जो चार स्लाइसेस है ना बच्चों, सो वो हर एक फ्रेंड के लिए चार चार स्लाइसेस है। ओके, तो हमें फाइंड करना है कि टोटल कितने स्लाइस हुए पिज्ज़ास के। ओके, सो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन। ओके, सो यहाँ पर फोर क्वेश्चन कंप्लीट हुए। Then question number B, question number B क्या दिया है, find the product. Okay, five cross eleven is equal to fifty five. Then five nine ज़ा forty five, four cross ten forty. Okay, so ये जो है ना वो आप होमवर्क में करोगे। ओके, इजी है और आपको कंपलसरी वीडियो देखना है। ओके, अगर आप मतलब नहीं वो बारकोड स्कैन कर पा रहे हो तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी, पर आपको कंपलसरी वो देखना ही है। Okay, thank you.